If x and y are positive integers such that 1994 is equal to x plus y का square plus 3x plus y तो अब एक important बात हमें गिवाने पहली बात तो x क्या है हमारे पास में greater than 0 है और y भी greater than 0 है अब obviously अगर हम देखेंगे x और y greater than 0 है तो 1994 किसका square है है ना तो 1994 तो हमें एक चीज clear होनी चीए 3x अगर positive और y भी positive है तो जो x plus y का whole square होगा वो क्या होगा less than 1994 होगा reason क्यों क्यों कि अगर x y positive है तो इन दोनों का addition करने के बाद 1994 मिलेगा न तो obviously बात है x plus y का square 1994 से छोटा होगा तो अब हम एक चीज पता है कि 45 का square केदा होता है 45 का square होता है हमारे पास में होता है 20 कितना 20 त्वेटी ट्वेटी-फाइफ ऐसे 44 का square केता होता है हमारे पास में वो होता है 1936 तो अब एक चीश तो clear है, x भी हमारे पास में integer है और y भी integer है, तो x प्लस y की value 45 तो नहीं हो सकती, क्यों? क्योंकि उस case में क्या होगा? हमारी value square की 2025 हो जाएगी, तो हमारे पास में x प्लस y की value क्या हो सकती है? 44 हो सकती है, या फिर उससे भी कम हो सकती है, तो जैसे अब हम देखेंगे, x प्लस y की value अगर हमारे पास में क्या हुआ? equal to 44 हो गई, क्योंकि possible तो है न हो सकती है, क्योंकि यह 1944 से छोटा है, तो उस case में 3x प्लस y हमें पता है किसके equal हो जाएगा? 3x प्लस y हो जाएगा equal to 3x प्लस y is equal to 1994 minus 1936 हो जाएगा, which is equal to 58, तो अब 2 equation हो गई यहां से हमारे पास में, यह हमारे पास में पहला कीस है, ठीक है? Case 1, अब तो x प्लस y 44 हो गया हमारे पास में, और 3x प्लस y 58 हो गया हमारे पास में, तो अगर हम इन दो second equation में से first equation को subtract करो, तो यहां से 2x की value आजाएगी equal to 14, तो यहां से x की value कहाएगी equal to 7, अगर x की value 7 आगई, तो y की value कहाएगी हमारे पास में उस case में, y जाएगा equal to 37, तो दोनो positive है, तो ये हमारे पास में एक possible solution है, तो x, y का एक pair आया हमारे पास में, 7, 37. अब x plus y की value 44 है, 43 भी तो हो सकती है, तो case 2 लिया है मैंने यहापे, कि x plus y हो गया, equal to 43. अब 43 का square क्या होता है? तो वो होता है हमारे पास में 18, 49, तो इस case में 3x plus y की value का जाएगी, 3x plus 5 हो जाएगा हमारे पास में, 1994 minus, what? 1994 minus 43 का square है ना? तो वो value आती है हमारे पास में equal to 145. तो यहाँ से भी हमें 2 equation मिल गई. तो अगर मैं यहाँ से subtract करूँगा, तो अगर 2x की value किती हो जाएगी मेरे पास में? 102, तो x की value क्या आगई? 51, अगर x हमारे पास में 51 आगया, तो y की value क्या जाएगी? y जाएगा equal to minus of 8, तो y तो negative आगया, क्या यह possible है? No, तो यह अलगा case हमारे पास में not possible. तो ऐसे ही अगर मैं देखूँगा, next case क्या लूँगा? तो मैं x plus y को 42 लूँगा, तो वो भी हमारे पास में possible नहींगा, उसमें भी ऐसे ही एक value negative आगयाती है. तो हमारे पास में सिर्फ एक case possible होता है, जब x की value 7 और y की value 37 हो. So answer for this question is y is equal to 37.